नमस्कार दोस्तों, आज एक अच्छी खबर आपके लिए है और मेरे लिए भी है कि मेरा यूपी PGT English से 2016 वाली वैकेंसी जो थी उसमें सिलेक्शन हो गया है फाइनली। हालांकि वैकेंसी काफ़ी पुरानी थी, 2016 में इसका फॉर्म निकला था, 19 में पेपर हुआ था, 19 में इंटरव्यू कॉल आई थी, 20 में इंटरव्यू हुआ था, फिर कोर्ट केस लग गए। हालांकि नाम तब भी आ गया था 20 में ही मेरा, लेकिन फाइनली 21 2021 में जाकर के मेरा फाइनली सिलेक्शन हो गया है। अब मैंने सोचा कि सिलेक्शन हो गया है तो क्यों ना आपके साथ कुछ बातें शेयर की जाएं कि मैंने और कौन-कौन से एग्ज़ाम क्वालिफाई कर रखे हैं, क्योंकि काफ़ी सारे लोग मुझसे पूछते तो कोई भी नहीं, कभी आज तक किसी ने पूछा है कि मैंने क्या क्वालिफाई किया है। फिर भी मैं कुछ बता दूंगा मैंने कौन-कौन से एग्ज़ाम क्वालिफाई किए हैं और किस किस एग्ज़ाम में कितने नंबर से मैं रह गया था, तो वो सारी चीज़ें मैं बताऊंगा। अब ये यूपी PGT English से जो मैंने क्वालिफाई किया है, काफ़ी सारे लोगों की अब इच्छा हो गई यहाँ पर जानने के लिए कि सर आप अपनी Strategies बताइए कि आपने कैसे पढ़ाई की थी, कौन-कौन सी बुक्स देखी थी, वो सारी चीज़ें। और ये नंबर मैंने केवल यूपी tgt वाले स्टूडेंट्स के लिए दे रखा है, क्योंकि अपना जो बैच चल रहा है यूपी tgt का ऑनलाइन वाला, वो और उसके जो नोट्स लोग बाई करना चाहते हैं तो वो सारी चीज़ें उन लोगों के मैं ये नंबर दे रखा है। पीजीटी का भी कोई भी कंटेंट रेडी नहीं है, जो मैंने तैयारी की थी वो कैसे की थी उसका मैं तरीका आपको बता दे रहा हूँ। अभी लास्ट तक वीडियो देखना है तो आपको बहुत सारे आंसर्स मिल जाएंगे। हालांकि मुझे मालूम है कि आपके पास वो सारी बुक्स ऑलरेडी हैं, वो सारे कंटेंट आपके पास है, लेकिन पढ़ने की ज़रूरत है और टाइम निकालने की ज़रूरत है। इसके साथ ही साथ मैं आपको एक क्वेश्चन का आंसर और दूंगा कि लिटरेचर मेरा फेवरेट सब्जेक्ट है कि नहीं और उसकी तैयारी मैंने कैसे की है, क्योंकि आपका मेन इंटेंशन यहाँ पर जानने का ये होगा कि सर लिटरेचर कैसे प्रिपेयर करें, क्योंकि ग्रामर तो आपको समझ में आ गई है, ग्रामर के वीडियोस तो हज़ारों लाखों पड़े हैं यूट्यूब पर, लेकिन लिटरेचर की कैसे प्रिपरेशन करें तो वो भी मैं आपको बताऊंगा। बेसिकली मुझे कैसे हेल्प मिली, मैंने कहाँ कहाँ से उसको पढ़ा, लिटरेचर को, सोर्सेस का क्या था और सॉलिड इन्फॉर्मेशन कैसे मिली फाइनली जब मेरा सिलेक्शन होने से पहले या पेपर होने से पहले जो जानकारी चाहिए थी वो कैसे मिली, सारी बातें मैं आपको बताऊंगा। अब आते हैं एक ही नंबर क्वेश्चन पर। सबसे पहले तो ये आपका, आ, आपके लिए ये एक इन्फॉर्मेशन यहाँ पर मैंने दे रखी है, ये मेरा रिजल्ट है, इस नाम से पीडीएफ आई थी, उसमें मेरा नाम 89 नंबर पर रैंक कर रहा है। मेरा ये एप्लीकेशन फ़ोन नंबर है, ये मेरा रोल नंबर है, ये मेरा नाम यहाँ पर लिखा हुआ, ये मेरी कैटेगरी, मेरा ओबीसी कैटेगरी, ओबीसी में ही सिलेक्शन हुआ है। खैर रैंक में मत जाना क्योंकि यहाँ पर ये जनरल भी इसमें इंक्लूड हैं और ओबीसी भी इसमें इंक्लूड हैं। मतलब जो 1 से लेकर के जो 89 और आगे तक की जो 116 वैकेंसीज में थी उसमें 89 नंबर पर रैंक कर रहा है। लगभग आई थिंक 69 के अराउंड इसमें जनरल की वैकेंसीज थी, उसके बाद ओबीसी शुरू हुई हैं। तो खैर अभी मेरा मेन इंटेंशन ये था कि मेरा सिलेक्शन हो जाए, क्योंकि फर्स्ट टाइम मेरा था तो फर्स्ट टाइम में आप जानते हो कि सिलेक्शन लेना ही बड़ा मुश्किल हो जाता है। और दूसरी बात, ये 16 वाला पेपर था वो कितना टफ आया था ये सभी स्टूडेंट्स जानते हैं जिन्होंने पेपर दे रखा है। तो ओवरऑल सिलेक्शन हो गया है, इसका मैंने प्रूफ दिखा दिया आपको। इसके अलावा अगर मैं बात करूँ एसएससी के बारे में तो दो हज़ार ग्यारह, 2011 में मैंने एसएससी का एक फॉर्म निकलता स्टेनोग्राफर का, सबको मालूम है, इसको मैंने क्वालिफाई किया था। बट स्टेनो मुझे आती नहीं थी, स्टेनो के बारे में जानता नहीं था उस समय। हालांकि जहाँ से मैं बिलोंग करता हूँ वहाँ पे तो ये चीज़ें अवेलेबल हैं अपने लेवल पर, बट एजुकेशन की फील्ड में ये जगह काफ़ी अच्छी नहीं है, मतलब नॉर्मली लाइफ है। तो स्टेनो पता नहीं था क्या होता है, लेकिन मैं फॉर्म भर दिया था तो मैंने रिटर्न क्वालिफाई कर लिया था। लेकिन स्टेनो के बाद जब मुझे पता चला तो उसको सीखने के दौरान मुझे ये एहसास हुआ कि अगर मैं स्टेनो सीख लिया तो जो मुझे कंप्यूटर नॉलेज है वो मेरी चली जाएगी, और जो मेरी इंग्लिश की नॉलेज थोड़ी बहुत है उस टाइम पर वो भी मेरी चली जाएगी, क्योंकि ये सीखना अपना में बहुत ही टफ चीज़ है। हालांकि जो लोग स्टेनो जानते वो उन्हें मालूम होगा मैं क्या बात कर रहा हूँ। अगर ये डार्क में बना दिया तो कुछ और, अगर ये लाइट बना दी तो कुछ और है, तो बड़े ही टफ थी, तो मैंने उसको ड्रॉप कर दिया। तो 2011 का एक रहा मेरा एसएससी का, जिसको मैंने क्वालिफाई किया था। फिर आई थिंक 2011 या 12 की बात मुझे याद है, याद नहीं है, पहली बार आईबीपीएस आया था। आईबीपीएस आया था तो उसमें मैं सभी सेक्शंस में क्वालिफाई था, बट मैथ में 1 मार्क्स मेरा कम आया था। मैथमेटिक्स मेरा शुरुआत से वीक रहा है, तो उसमें एक नंबर से मैं रह गया था, मेरा आईबीपीएस क्वालिफाइड हो गया था उस, उस टाइम पर, लेकिन वो क्वालिफाई हुआ ही नहीं, तो बताने कोई सेंस नहीं रहता है, बट एक नंबर मेरा कम था। फिर उसके बाद मैंने एसएससी का जो सीजीएल है वो भी फॉर्म मैंने फिल किया था, वो आई थिंक 12 में ही मैंने पेपर दिया था उसका भी। तो उस दौरान फिर क्या हुआ कि मेरे आई थिंक मुझे एग्जैक्टली याद नहीं है, 5 या 25 नंबर कम थे मेरे, 5 नंबर ही शायद कम थे मेरे रिटर्न में, तो वहाँ पे प्रॉब्लम हो गई थी। फिर मैंने देखा कि मैथ मेरा हर जगह प्रॉब्लम कर रहा है और रीजनिंग भी थोड़ी मैथमेटिक्स, मैथमेटिकल जो इक्वेशंस होती हैं वो प्रॉब्लम मुझे कर रही थी। तो फिर मैंने चीज़ें ड्रॉप कर दी। फिर मैं सोचा कि अब प्रिपरेशन करेंगे तो पीजीटी की ही करेंगे, क्योंकि मेरे पास बीएड की डिग्री थी नहीं और फाइनेंशियल कंडीशन में भी काफ़ी मेरी वीक रही शुरुआत से। अब पढ़ाने लगा हूँ तो थोड़ी बहुत अर्निंग होने लगी है। तो प्रोफेशनल डिग्री ना होने की वजह से और प्रॉपर गाइडेंस ना होने की वजह से और साथ ही साथ आ, बहुत सारी चीज़ें मैटर करती हैं जब आप गरीब होते हो, तो वो सारी चीज़ें प्रॉब्लम कर रही थी। और मेन चीज़ होती है अगर आप गरीब हो लेकिन अच्छी जगह हो तो आपको सपोर्ट मिल सकता है, अगर आप गरीब भी हो और गलत जगह पर भी हो तो आपको सपोर्ट नहीं मिलने वाला, क्योंकि आप दोनों तरफ से हार चुके हो। तो वो चीज़ें काफ़ी सारी चीज़ें हुई। हालांकि ये सब मैंने कोचिंग पढ़ी थी, केवल इंग्लिश की पढ़ी थी, बाकी सब मैंने घर पर प्रिपेयर किया था।
एसएससी वाला, आईबीपीएस वाला। केवल मैंने इंग्लिश की प्रिपरेशन की थी, वो भी अब आपको मालूम है कि स्टार्टिंग में फॉर्म भरते हैं, कुछ जानकारी ना तो आपने क्या किया होगा पेपर में। तो इंग्लिश की थोड़ी बहुत ठीक ठाक नॉलेज थी, उससे मैंने क्वालिफाई कर लिया था। तो ये तो मेरे रहे अलग अलग एग्जामिनेशन जिसमें कुछ क्वालिफाई किया, किसी में एक नंबर से रह, किसी में पाँच या पच्चीस नंबर से रह गया। ऐसे ही मैंने 2018 में पेपर दिया था सी एच एस एल का, तो उसमें भी मेरा पंद्रह बीस नंबर कम आए थे, तो उसमें भी मैं रह गया था। तो मैंने सोच लिया था कि अपनी सही जगह चल रही है, पीजीटी ही अपने लिए ठीक है, क्योंकि वो सब्जेक्टिव पेपर है। और मैं जिन लोगों को पढ़ाता था, बच्चों को मैंने पढ़ाया इंग्लिश, तो उन किसी का एयरफोर्स में हो गया था, किसी का कहीं हो गया था, किसी का कहीं हो गया था। तो बच्चे या टी टेट में भी काफ़ी लोग निकले थे, सॉरी टी ई टी टेट में भी लोगों का सिलेक्शन हुआ, उनको जॉब मिली है। अलग अलग सब्जेक्ट्स की कोचिंग ली थी सब लोगों ने, और मैंने इंग्लिश की पढ़ाई थी। तो कुछ लोगों की इंग्लिश में ट्वेंटी नाइन नंबर तक हैं आउट ऑफ थर्टी, और आई थिंक थर्टी भी हो सकते हैं, मुझे मालूम नहीं, लेकिन ट्वेंटी नाइन वाला कंफर्म है लोग। तो ऐसे अलग अलग लोग देखने को मिलते हैं जिन्होंने चीज़ें क्वालिफाई की हैं मुझसे पहले ही, उनकी जॉब भी लग गई है। तो ये रहा मेरा कैरियर छोटा सा, जिसमें मैंने कुछ अचीवमेंट्स आधे अधूरे आपको दिखा दिए हैं, और ये मेरा फाइनली सिलेक्शन इसमें हो गया है। अब इस वीडियो हम थोड़ी बात डिस्कस करें किस किस चीज़ के बारे में, इसके सिलेबस के बारे में और इसके एग्जाम पैटर्न के बारे में। हालांकि आपको ऑलरेडी मालूम है, लेकिन मैं यहाँ पे दो चीज़ें फोकस करूंगा, एक तो इंग्लिश लैंग्वेज के बारे में और एक लिटरेचर के बारे में। ये नंबर केवल और केवल टीजीटी वाले स्टूडेंट्स के लिए है, आप पीजीटी वाले कॉल ना करें, क्योंकि ये आपके लिए अभी कंटेंट बिल्कुल भी रेडी नहीं है। मैं नहीं चाहता हूँ कि आप कॉल करें, आपको ऐसा लगे सर उपलब्ध नहीं करा पाए चीज़ें, तो वो ठीक नहीं रहता है। नहीं है तो नहीं है, क्योंकि ये नहीं चाहते कि मतलब पैसा ले ली जाए, आपको कुछ उल्टा सीधा दे दिया है, वो हमारे पास नहीं है चीज़ें। तो खैर आते हैं लोकल बुक्स। मैंने बुक्स काफ़ी पढ़ रखी थी और एक डब्ल्यू जे लॉन्ग की जो बुक है वो मैंने पूरी पढ़ी थी। हालांकि आप पूछो कि सर आपको पूरी याद है क्या, वो मुझे याद नहीं है। पढ़ने का मतलब ये होता है कि टेन परसेंट ही माइंड में रहती है जब फर्स्ट टाइम आप किसी बुक को पढ़ते हो। और डब्ल्यू जे लॉन्ग की तो जो लैंग्वेज है वो तो बहुत टफ है, जनरली टफ है। जो लोग हैबिचुअल हैं रीडिंग के उनके लिए तो ठीक है, लेकिन मेरे लिए टफ थी, लेकिन ज़्यादा टफ नहीं थी क्योंकि मेरी रीडिंग ठीक ठाक है। तो मैंने इसको पढ़ रखा था। और लोकल बुक्स आपको ऑब्वियसली मालूम, जैसे एस के अरोड़ा है, रंजीत सिंह है, और भी यूथ की बुक है, यूथ की नहीं थी मेरे पास, घटना चक्र थी, मैंने सारे देखे रखे थे। अब प्रॉब्लम है कि बुक्स तो अपने पास सारी होती हैं, आपके पास भी सारी बुक्स होंगी, लेकिन इनको याद नहीं कर पाते लिटरेचर में। मेरा जो वीक पोर्शन वो लिटरेचर ही है, मैं लिटरेचर याद नहीं कर पाता हूँ।
अभी एक क्वेश्चन और छोटा सी उठता है, फिर मैंने क्वालिफाई कैसे किया है। एक्चुअली लिटरेचर में क्या है कि लिटरेचर अगर मैं पढ़ूँ तो मैं समझा सकता हूँ अच्छे तरीके से, वो रुका रहेगा माइंड में। लेकिन आपको पीजीटी का कंप्लीट लिटरेचर, 17 राइटर्स हैं और जो भी फैक्ट्स हैं, पूरी हिस्ट्री है, वो माइंड में मेरे रहे एज एन एक्सपर्ट, वो मेरे माइंड में नहीं रहता है। तो मुझे लिटरेचर आज भी याद है काफ़ी सारा, लेकिन आप सोचो कि मुझे एकदम एक्सपर्ट वाला याद हो, अभी पूछो सारे आंसर मैं दे दूँ, वो नहीं है याद। तो वो चीज़ें मेरे पास प्रॉब्लम थी, तो उनकी प्रिपरेशन मैंने कैसे की वो अभी आगे बताऊंगा। फिर नंबर दो पर आते हैं यूट्यूब। ये तो नंबर वन पे आज ट्रेंड कर रहा है सबके लिए, बुक्स छोड़कर कि लोग यहाँ पर ज़्यादा ध्यान दे रहे हैं। मैंने भी यूट्यूब से हेल्प ली थी, लेकिन मुझे यूट्यूब से केवल टेन परसेंट हेल्प मिली थी उस टाइम पर, क्योंकि जब सिक्सटीन वाला पेपर नाइनटीन में हुआ था तो उसके पहले इतने सारे चैनल नहीं थे आज के टाइम पर जितने कि आज हैं। हालांकि मेरा चैनल 2018 से मैं रन कर रहा हूँ और कंटिन्यूसली मैंने 19 से काम शुरू किया है बिल्कुल प्रॉपर वे में, और आज की डेट में भी मेरे सारे वीडियोस आ रहे हैं कंटिन्यू, मैं एक साल से कम कर रहा हूँ अब। तो यूट्यूब से मैंने हेल्प ली थी लेकिन कंप्लीट नहीं मिली थी। लेकिन आपको हेल्प कैसे मिलेगी ये भी अभी आगे मैं आपको इसका आंसर दूंगा। गाइडेंस मोस्ट इंपॉर्टेंट। मैंने पीजीटी कोचिंग की थी तो मुझे मैम ने पढ़ाया था, बहुत अच्छा पढ़ाया था और मुझे ये समझ में आ गया था कि ये तैयारी कैसे करनी है और मुझे सारा कंटेंट समझ में आ गया था। पहली दूसरी क्लास में तो मेरे सिर दर्द करने लगा था लिटरेचर में कि आखिर ये याद कैसे किया जाए, क्योंकि रटना, जो इंसान ग्रामर जानता है वो लॉजिकल सोचता है और ग्राम और जो लिटरेचर है वो रटने वाला है, उसको क्रैम अप मगअप किया जाएगा। तो वो मेरे लिए बहुत टफ हो गया था। लेकिन ग्रेजुअली उन्होंने काफ़ी सारी चीज़ें समझाई और बहुत ही अच्छा रिस्पॉन्स मिला। उनका भी पीजीटी 2016 में सिलेक्शन हुआ है और उनका नाम नहीं बताऊंगा, हो सकता है कुछ लोग उनको फ़ोन करके परेशान करने लगे। तो उनका भी सिलेक्शन हुआ है, उनकी अच्छी खासी रैंक आई है, उनका tgt, pgt, LT grade, उनका सारी चीज़ें क्वालिफाइड हैं, तो काफ़ी टैलेंटेड हैं। लेकिन उससे पहले जिन्होंने मुझे इंग्लिश सिखाई थी, श्री अनिल द्विवेदी सर, वो मेरे लोकल में ही रहते हैं, तो उन्होंने काफ़ी अच्छा गाइडेंस दिया था, तो लिटरेचर काफ़ी हेल्प मिली। लेकिन वही चीज़ होती है ना कि जब तक खुद दिमाग नहीं लगाओगे तब तक कुछ होने वाला नहीं है, वो चीज़ प्रॉब्लम कर रही थी मेरी। तो उसके लिए फिर क्या हुआ कि समीर सर से मेरी मुलाकात हुई, मतलब वर्चुअल मुलाकात हुई, फिजिकल कभी नहीं हुई। तो वहाँ से उन्होंने मुझे टेक्निक्स बताई, एक अपना गाइडेंस दिया कि आप लिटरेचर को ऐसे पढ़ो, मतलब फ़िल्टर कर दिया। फिल्टर का मतलब समझते हो गए आप कि बहुत सारी चीज़ों में इंपॉर्टेंट क्या है, केवल वो पढ़ना है। तो उसके फिर मैंने शॉर्ट नोट्स बनाए वन लाइनर टाइप की, हर एक राइटर के मैंने वन लाइनर टाइप के नोट्स बनाना शुरू कर दिया, सारे फैक्ट, सारे वर्क्स के एक एक डेट, एक एक जॉनर, उनके हर एक चीज़ मैंने बनाना शुरू कर दिया। और और सबसे बड़ी बात ये कि उन्होंने जो बताया था सर ने, समीर सर ने, तो उनके जो मैंने नोट्स बनाए थे, आप बिलीव नहीं मानोगे, जितना टफ पेपर आया था उसमें थर्टी क्वेश्चंस फंस गए थे एज इट इज जैसे उन्होंने बोला था। बोलने का मतलब क्या, मैंने उनकी बताए हुए गाइडेंस के अकॉर्डिंग मैंने नोट्स बना लिए थे। अब वही बात होती फिर से कि जब ज्ञान आता है तो लास्ट टाइम पर आता है कभी कभी, जैसे पेपर देने जाते हैं तीन घंटे का होता है और जब दो घंटे पैंतालीस मिनट निकल जाते हैं, पंद्रह मिनट बचते हैं, तब पूरा ज्ञान आ जाता है कि अभी सॉल्व कर देंगे, लेकिन वो मौका नहीं मिलता है। वही मेरे साथ हुआ था कि जब मुझे नॉलेज मिली सही कि मुझे करना क्या है, तब मेरे पास केवल पंद्रह दिन बचे हुए थे। तो पंद्रह दिन में सत्रह राइटर तो कवर कर नहीं सकती हैं, तो मैंने दो या तीन राइटर्स के नोट्स बनाए और उनसे मैंने पढ़ा और by the grace of God, ईश्वर की दया ऐसी हुई कि मेरे तीस क्वेश्चंस फंस गए थे। बाकी काफ़ी सारे क्वेश्चंस मैंने खुद भी किए, वोकेब मेरी ठीक थी तो वो भी आ गए थे और ग्रामर तो मैं पढ़ाता ही हूँ, तो उससे मुझे काफ़ी हेल्प मिली। और नंबर वन पर बात है ब्लेसिंग्स। काफ़ी सारे लोगों की दुआएं, फैमिलीज, दोस्तों की, पता नहीं कितने लोगों ने ईश्वर से कह रखा था कि मेरा सिलेक्शन हो जाए, तो उनकी भी दुआएं लगी। तो अब यूट्यूब, अब क्वेश्चंस आते हैं बुक्स पर, तो बुक्स के मैंने कुछ नाम लिए हैं, लेकिन आपको हेल्प तभी मिलेगी जब आप उन बुक्स से खुद के नोट्स बनाओगे पीजीटी के लिए और स्टडी करोगे डीपली। ठीक है, हमारे पास कोई नोट्स फ़िलहाल नहीं है और हम पैसों के लिए काम करते नहीं हैं हम लोग, इसलिए ख़ासतौर पे पैसों को मतलब ये नहीं कि आपने पैसे दिए, हमने कुछ उल्टा सीधा दे दिया, आपने कहा ये सब तो हमारे पास है, ये तो रद्दी क्वालिटी का कंटेंट है, वो उससे मतलब नहीं है। टीजीटी कोर्स चल रहा है तो उसके जो नोट्स हैं वो बाइलिंगुअल हैं काफ़ी हद तक, तो और वो टू द पॉइंट लिखे हुए, थ्योरी बेस्ड भी हैं और वन लाइनर टाइप के भी हैं, तो उससे काफ़ी हेल्प मिलती है लोगों को। दूसरी बात रही यूट्यूब। अब यूट्यूब चैनल कौन कौन से आपको फॉलो करने tgt pgt के लिए और जीआईसी जो निकला है वो, और टीजीटी के लिए तो हंड्रेड परसेंट आपके काम में आएगा ग्रामर, और पीजीटी के लिए ग्रामर और लिटरेचर के मामले में टीजीटी के लिए हम लोग अभी आपको बताएंगे चैनल का नाम। गाइडेंस आपको कंप्लीट यहाँ से मिलेगा, नोट्स वगैरह आपको मिल जाएंगे और ब्लेसिंग्स तो मेरी साथ में सबके हैं ही हमेशा के लिए। अब आते हैं यूट्यूब चैनल्स पर। तो ग्रामर के लिए मैंने complete grammar A to Z पढ़ा रखा है uphaarClasses चैनल पर, इसी चैनल पर। ठीक है, अगर आप समीर पाठशाला चैनल पर ये वीडियो देख रहे हैं तो आप uphaarClasses पर जाइए, कंप्लीट तीन सौ इकतीस वीडियो इसमें हैं, जिसमें क्लॉजेस, सिंथेसिस, ट्रांसफॉर्मेशन जो कोई नहीं पढ़ाता है वो सब मैंने पढ़ा रखा है। पंक्चुएशन किसी ने नहीं पढ़ाई वो भी पढ़ा रखी। तीन सौ इकतीस वीडियो ऐसे हैं जो कि बिल्कुल ए बी सी डी से लेकर के पंक्चुएशन तक, हाई लेवल तक का जाता है। ऐसे ऐसे मैंने कॉन्सेप्ट्स पढ़ाए हैं जो हर एक एग्जाम के लिए बेनिफिशियल रहेंगे। एक बार चैनल विजिट कीजिए, आपको एहसास हो जाएगा कि मैं क्या कंटेंट दे रहा हूँ और क्या दिया है। लिटरेचर की बात करें तो complete course, complete grammar classes आपको लिटरेचर की इस चैनल पर देखने को मिलेंगी, समीर पाठशाला, उसका लोगो ये रहा है।
आप जाएं, दोनों चैनल को विजिट करें। मैं उम्मीद करता हूं कि आपको बहुत कुछ देखने मिलेगा। हालांकि कुछ लोगों की शिकायत ये रहेगी टीजीटी वालों की कि सर यहाँ पर कोई ज़्यादा वीडियोस तो है नहीं। अभी क्या है कि जैसे ही कुछ समय बीतेगा, मतलब जब आप इस वीडियो देख रहे हो उसके दस पंद्रह दिन बाद सारा क्लासेस जो आपकी सारी सारी क्लासेस वो आपको मिलना शुरू हो जाएंगी और बैच अनाउंसमेंट एक किया जाएगा क्लासेस के लिए, जो कि फ्री ऑफ कॉस्ट रहेगा, कंप्लीट कोर्स पेड रहेगा लेकिन वो फ्री में दिया जाएगा। जैसे मैं पेड कोर्स फ्री में दे रहा हूँ, ऐसे वो भी पेड कोर्स फ्री में देंगे। उसका अनाउंसमेंट अलग से होगा, इसलिए अभी उम्मीद करके ये मत जाना कि हमें सब कुछ अभी के अभी मिल जाएगा, ढाई सौ तीन सौ चार सौ वीडियो नहीं। ग्रेजुअली चीज़ें मिलेंगी, क्लासेस मिलेंगी complete, one class one, class two, class three करके ऐसे मिलेंगी और सब कुछ अरेंज्ड मिलेंगे, सीक्वेंस मिलेगा, ना कि स्लॉपी कुछ उल्टा सीधा मिलेगा। तो दो चीज़ें मैं आपको बता दी, यहाँ पे चैनल बता दिए हैं, साथ ही साथ आपके ढेर सारे क्वेश्चंस जो थे वो मैंने बता दिए हैं। अच्छा एक बात और, यूट्यूब चैनल मैंने बहुत सारे देखे हैं, उनमें बहुत बड़ी कमी ये है कि वो चीज़ें लाइन से नहीं पढ़ा रहे हैं। सपोज कीजिए आज उन्होंने मिल्टन पढ़ाया है और कल वो किंग लियर पढ़ा रहे हैं, किंग लियर विलियम शेक्सपियर की एक पोएम पढ़ा रहे हैं, एक उनका वर्क पढ़ा रहे हैं, ड्रामा। देखो मिल्टन पढ़ा तो मिल्टन चलने दो पूरा। अगर आपको किंग लियर कोई आपको वर्क्स कवर करने हैं विलियम शेक्सपियर तो कंप्लीट वो कीजिए। वो कमी मुझे बहुत बड़ी लगी है, इसी लोगों को प्रॉब्लम होती है कि कंप्लीट गाइडेंस परफेक्टली सीक्वेंस में नहीं मिल पाता है। वो चीज़ें आपको इस चैनल पर देखने को मिलेंगी जल्द ही। अगर वीडियो पुराना हो गया तो आपको वीडियोस मिल चुके होंगे, नहीं तो आप देख लेना बैच का अनाउंसमेंट हो, हो गया होगा, उसमें आपको सारी डिटेल मिल जाएगी। अगर नहीं हुआ है तो थोड़ा सा वेट कर लीजिए। टीजीटी वाले, बाकी लोगों के लिए, टीजीटी वालों के लिए तो मैंने ये नंबर दे रखा है, इस पर आप कॉल या व्हाट्सएप कर कर जानकारी ले सकते हो टीजीटी वाले सभी स्टूडेंट्स। तो फाइनली सिलेक्शन हो गया मेरा और मैंने आपको बता दिया, खुशखबरी थी छोटी सी, और गाइडेंस आपको दे दिया मैंने, और चीज़ें हम लोग पास अवेलेबल हैं टीजीटी के लिए, उसके लिए जुड़ सकते हो। और ग्रामर और लिटरेचर दोनों चैनल बता दिए हैं सब कुछ। देखो ग्रामर तो सीक्वेंस कंप्लीट यहाँ पर पड़ा हुआ है, देख लेना जा कर के। यहाँ पर लिटरेचर आप सीक्वेंस में स्टार्ट होगा, उसके लिए थोड़ा सा वेट कर लीजिए। अगर वीडियो पुराना हो गया है तो एक बार चैनल विजिट कर लीजिए, आपको सब कुछ मिल जाएगा। तो मिलते हैं किसी नए वीडियो में और नई जानकारी के साथ में।